नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है Technical Exam YouTube channel में। कैसे हो सभी लोग? देखिए, वैकेंसीज आई है आपकी जेई लेवल की वैकेंसीज है, यानी जेई मतलब बहुत लोगों को नहीं पता होता है, Junior Engineer. और एनआईटीज़ में आई है, NIT Raipur में वैकेंसीज आई है। रायपुर डेट में तेरह सात दो हज़ार तेईस को नोटिफिकेशन आउट हुआ है। देखो यार, तुम लोगों को एक चीज़ मैं समझाना चाहूँगा इस वीडियोज़ में। देखो, तुम लोग तो एक वैकेंसीज हो या दस वैकेंसीज हो, एक हज़ार वैकेंसी हो, सौ वैकेंसी, सब इंपॉर्टेंट वैकेंसीज होते हैं। कोई बंदा एक वैकेंसीज में ही सेलेक्ट ले लेता है, आ, कोई बंदा एक हज़ार में भी सेलेक्ट, दस हज़ार लाख में भी सेलेक्ट नहीं लेता है। तो इसलिए हर एक वैकेंसीज में इंपॉर्टेंट अपडेट देता हूँ, ठीक है। तो देखिए, और इसको पीडीएफ मैं टेक्निकल अंडर स्कोर एग्जाम वन पे डाल दूँगा, वहाँ देख सकते हैं। जो रायपुर टेक्नोलॉजी है, जो छत्तीसगढ़ की है, इसमें जो आई वैकेंसी तीन डिपार्टमेंट में है, आप देख सकते हो, technical assistant, junior engineer and pharmaceutics. तो हमारे लिए दो ही इंपॉर्टेंट है, टेक्निकल असिस्टेंट एंड जूनियर, और जिसमें खासकर सिविल और इलेक्ट्रिकल के लिए। जो पे लेवल है, सैलरी की बात किया जाए, पे लेवल सिक्स है और फार्मास्टिक का पे लेवल फाइव है। जो वैकेंसीज है, वैकेंसीज की मैं बात कर लेता हूँ आप लोगों से। वैकेंसीज है जो नौ वैकेंसीज आपकी टेक्निकल असिस्टेंट में, बाकी दो वैकेंसीज आपकी सिविल एंड इलेक्ट्रिकल जेई के। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज ट्वेल्व है, ठीक है। तो एप्लीकेशन जो शुरू हो रहा है उन्नीस सात दो हज़ार तेईस से, उन्नीस सात दो हज़ार तेईस से शुरू हो रहा है और लास्ट डेट चौदह आठ दो हज़ार तेईस तक इस फॉर्म को फिल कर पाओगे, ठीक है। इनकी जो वेबसाइट है यहाँ पे जाके फिल कर पाओगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, बाकी ये आपकी है। बाकी यहाँ देख सकते हो आर्किटेक्चर, आपके जो टेक्निकल असिस्टेंट का पोस्ट है आर्किटेक्चर में है, आर्किटेक्चर आपके architecture, biomedical engineering, civil, electrical and mechanical, यानी वन वन वैकेंसी सब में है। ऑलमोस्ट सभी के लिए अच्छा खासा वैकेंसीज है, ये बात समझ लीजिए, सारे ब्रांच एलिजिबल हैं। टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट की बात करूँ, वहीं आपकी देख सकते हो फीस की बात किया जाए वन थाउजेंड फीस है, बाकी पाँच सौ रुपये आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है, और ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एज लिमिट की बात किया जाए उन्नीस आठ दो हज़ार तेईस तक आपकी एज लिमिट अच्छी खासी होनी चाहिए, ओके। बाकी selection process shall be notify institute N T A and later stage, no correspondence will be attend candidate, postal delay conduct, ये सारी चीज़ें, इंस्टीट्यूट राइट टू the, ये सारी चीज़ें देख दिया गया है, ये आप देख सकते हो, ठीक है। Candidate subject to being the found medically fit, तो मेडिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखो यार, एक चीज़ क्या होता है कि छोटी छोटी वैकेंसीज कभी कभी भर देना चाहिए। उसमें क्या होता है ना, बहुत सारे लोग, आप भी सोचते हो, हम भी सोचते हैं, सभी लोग सोचते हैं कि यार इस वैकेंसीज में कौन भर, जो एक बंदा कभी कभी क्या होता है कि एक बंदा भर के निकल जाता है, इसलिए वैकेंसीज को फिल कर देना चाहिए, ठीक है, देख सकते हो। बाकी आपको N I T kind of information, ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आपकी एजुकेशन पोस्ट में टेक्निकल आपके एज ए ग्रुप बी की पोस्ट है, स्केल पे आप पी बी टू तिरानवे तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ विद the grade pay आप बयालीस सौ।
Selection protection not applicable, age limit thirty साल, एजुकेशन आपका फर्स्ट क्लास है, आप देख सकते हो। आपके B E B tech M C A first diploma engineering यानी B E B tech diploma सब एलिजिबल है। बाकी वेदर एज की भी बात करें, वन ईयर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट पर N I Ts, method of recruitment seven percent direct recruitment, seventy percent promotion के थ्रू। यहाँ पे भी देख सकते हो पचहत्तर परसेंट आपके डायरेक्ट रिक्रूटमेंट हो गए, पच्चीस परसेंट आपका डिप्यूटेशन होगा, यानी आपका जो भी रहेंगे वहाँ पे। और उसके बाद at least two year regular service with grade pay बयालीस सौ, टेक्नीशियन सिलेक्शन पोस्ट, ठीक है, ये ये सारी चीज़ें आपको है। Name of post junior engineer, assistant, library, ये सारी चीज़ पर ग्रुप बी, तो यहाँ पे भी सैलरी सेम है। बाकी थर्टी है junior engineer के लिए, प्लस आपको बी ई बी टेक होना ज़रूरी है। देख सकते हो बी ई बी टेक और डिप्लोमा वाले भी इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। First class bachelor degree in physical, ये सारी चीज़ें आप कर पाओगे। वन ईयर का है, इसमें हंड्रेड परसेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, कोई भी आपके कॉलेज से या किसी इंस्टीट्यूट से डायरेक्ट नहीं हो रहा है, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। बाकी ये फार्म स्टूडेंट वाले हैं जो हमारे अंडर नहीं आता है, तो हम इसको स्किप कर देते हैं, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो आफ्टर टू ईयर एक्सपीरियंस ग्रेड पे अट्ठाईस सौ, रिक्रूटमेंट विल बी बयालीस सौ, ये सारी चीज़ें आपको सैलरी भी दी है, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन है, junior engineer का पोस्ट है और टेक्नीशियन का पोस्ट है। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and take care. अपना ख्याल रखिए, सतर्क रहिए, सावधान रहिए।